मिशन इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल पर मैं अजय सर सभी प्यारे विद्यार्थियों का स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पूर्व की क्लास में हम संधि को पढ़ चुके थे। अब हम पढ़ने चल रहे हैं किसे? शब्द को। किसे पढ़ने चल रहे हैं? शब्द को। ठीक है ना? अब हम समझेंगे शब्द होते क्या हैं। पहले आप समझिएगा कि ध्वनि, ध्वनि, वर्ण, उसके बाद आपका आता है शब्द। क्या आता है? शब्द। उसके बाद आपका आता है पद, और उसके बाद आपका आता है वाक्य। क्या आता है? वाक्य आता है। अब बात को समझने का प्रयास करिएगा। अब यहाँ पे देखिएगा, जैसे वर्णमाला वर्णों की संख्या कितनी होती है? 52 होती है। कितनी होती है? 52 होती है। अब इन्हीं को जब हम उच्चारित करते हैं, इन्हीं को हम जब उच्चारित करते हैं तो हम क्या कहते हैं? ध्वनि कहते हैं। क्या कहते हैं? ध्वनि कहते हैं। या इन्हीं को हम मौखिक रूप से अगर हम बोलते हैं उसे हम क्या कहते हैं? ध्वनि कहते हैं। यानी कि ध्वनि किसे किसे कहते हैं, इसे समझने का प्रयास करिएगा। उच्चारण के आधार पर, उच्चारण के आधार पर, उच्चारण के आधार पर भाषा की, भाषा की सबसे छोटी इकाई, सबसे छोटी इकाई क्या होता है भैया? उच्चारण के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? ध्वनि होती है। क्या होती है? ध्वनि होती है। अगला पॉइंट आपका बनता है मौखिक रूप से, मौखिक रूप से भाषा की, भाषा की सबसे छोटी इकाई, सबसे छोटी इकाई क्या होता है भैया? ध्वनि होती है। क्या होती है? ध्वनि होती है। अब देखिएगा, वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण किसे कहते हैं? यानी कि भाषा की सबसे छोटी इकाई, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? वर्ण कहलाती है। यानी कि भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होगी वह कौन सी होगी? वर्ण होगी। वह कौन सी होगी? वर्ण होगी। और अगला आपका प्रश्न जो बनता है, लिखित रूप से, लिखित रूप से भाषा की, भाषा की सबसे छोटी इकाई, सबसे छोटी इकाई लिखित रूप से कौन से होते हैं भैया? वर्ण होते हैं। कौन से होते हैं? वर्ण होते हैं। यानी कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? वर्ण है। और लिखित रूप से भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? वर्ण है। यानी कि अब वर्ण और अक्षर में अंतर समझिएगा। जैसे हमने का लिख दिया और ये आपका क्या हो गया? अक्षर हो गया। ये आपका क्या हो गया? अक्षर हो गया। यानी कि वर्णों के वर्णों के स्वर सहित को, यानी कि वर्णों के स्वर सहित को जो वर्ण स्वर के साथ आते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? अक्षर कहते हैं। क्या कहते हैं? अक्षर कहते हैं। अब इसी को का को हमने स्वर रहित कर दिया। क्या कर दिया? स्वर रहित कर दिया। तो हमें दो वर्ण प्राप्त हो गए, एक स्वर रहित का प्राप्त हो गया, एक ह्रस्व आ प्राप्त हो गया। इसे हम क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। यानी कि वर्णों के स्वर सहित को हम अक्षर कहते हैं और वर्णों के स्वर रहित को हम क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। अनुमानता इतना है कि जब स्वर के साथ कोई वर्ण होगा वह अक्षर कहलाएगा। अब जो स्वर रहित कोई वर्ण होगा वह क्या कहलाएगा? आपका वर्ण कहलाएगा। क्या कहलाएगा? आपका वर्ण कहलाएगा। अब इधर देखिएगा, बात को समझिएगा। हमने इतना बिंदु पहले पूर्व की क्लास में चर्चा कर दिया था, अब इसे समझिएगा। अब यहाँ पर देखिएगा वर्णों के सार्थक समूह को, वर्णों के सार्थक समूह को हम क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। वर्णों के सार्थक समूह को हम क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। और शब्द होता क्या है इसे समझने का प्रयास करते हैं। भाषा की, भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई, सबसे छोटी सार्थक इकाई, सार्थक इकाई, भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई क्या कहलाता है भैया? शब्द कहलाता है। क्या कहलाता है? शब्द कहलाता है। ध्यान सुनना मेरी बात को, इसी पॉइंट को हम पढ़ाने जा रहे हैं। यानी कि भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई क्या कहलाता है? शब्द कहलाता है। क्या कहलाता है? शब्द कहलाता है। और वर्णों के योग से क्या बनता है? वर्णों के योग से क्या बनता है? शब्द बनता है। क्या बनता है? शब्द बनता है। और अगला जो आपका प्रश्न बनता है, अर्थ के आधार पर, अर्थ के आधार पर, आधार पर भाषा की, भाषा की सबसे छोटी इकाई, इकाई क्या होता भैया? शब्द होता है। क्या होता है? शब्द होता है। यानी कि ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, यानी कि भाषा की जो सबसे छोटी सार्थक क्या होती है? इकाई शब्द होती है। क्या होती है? शब्द होता है। और अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है भैया? शब्द है। क्या है? शब्द है। और वर्णों के योग से क्या बनता है? शब्द बनता है। और शब्द क्या होते हैं? सार्थक होते हैं। और शब्द के क्या निकलते हैं? अपने मायने निकलते हैं, अपने अर्थ निकलते हैं। और सार्थक, सार्थकता उसकी होती है, वह अपना क्या देता है? पूर्ण रूप से सार्थकता देता है। यानी कि वर्णों के योग से शब्द बनते हैं, शब्द क्या होते हैं? सार्थक होते हैं और अर्थ भी देते हैं। क्या? अपना अर्थ भी देते हैं। क्या देते हैं? अपना अर्थ भी देते हैं। ठीक है ना? क्या देते हैं? अपना अर्थ भी देते हैं।
ठीक है ना, अपना अर्थ भी देते हैं। इतनी बातें समझ में आ चुकी होंगे। तो हम क्या पढ़ने चल रहे हैं आज, ठीक है ना, शब्द पढ़ने चल रहे हैं, यानी जिसकी सार्थकता होगी वह क्या कहलाएगा, शब्द कहलाएगा, और जिसका अर्थ होगा वह क्या कहलाएगा, शब्द कहलाएगा। इसी दोनों पॉइंट को आप लोग को ध्यान में रखना है। और उसके बाद हम शब्द की तरफ बढ़ते हैं। शॉर्ट स्क्रीन आप लोग बना लीजिए, ठीक है ना, शॉर्ट स्क्रीन आप लोग बना लीजिए। चलिए अब यहाँ पे देखिएगा, शब्द कहते किसे हैं, शब्द होते क्या हैं। अब यहाँ पे आपके सामने आ गया है शब्द, ठीक ना। रचना या रचना या बनावट के आधार पर, बनावट के आधार पर, आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं। शब्द के कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। शब्द के कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं, होते हैं। कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। रचना या बनावट के आधार पर शब्द कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। और कौन कौन से होते हैं उसे हम देखने का प्रयास करते हैं, ठीक है ना। और हमने इसके पहले हमने बता ही दिया है आपसे, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसके आधार पर? सार्थकता के आधार पर। जो सार्थक होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। या अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? शब्द होती है। कौन सी होती है? शब्द होता है, ठीक है ना। बात को समझिएगा। अब यहाँ पे तीन भेद होते हैं, कौन कौन से होते हैं आपके? रूढ़ शब्द होते हैं, रूढ़ शब्द होते हैं, और दूसरा आपका आता है यौगिक शब्द होते हैं, यौगिक शब्द होते हैं, और उसके बाद आपका होता है योग रूढ़ शब्द होते हैं। कौन से होते हैं? योग रूढ़ शब्द होता है। कौन सा होता है? योग रूढ़ शब्द होता है, ठीक है ना। रचना या बनावट के आधार पर शब्द कितने भेद होते हैं? तीन होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। अब हम रूढ़ शब्द को देखने का प्रयास करते हैं, रूढ़ शब्द कहते किसे हैं, ठीक है ना। रूढ़ शब्द, अब इधर देखना, मेरी बात को समझना। रूढ़ शब्द क्या होंगे? ये तो सार्थक होते ही हैं। रूढ़ शब्द क्या होते हैं? सार्थक तो होते ही हैं, लेकिन इनका खंड कर देने पर, इनका खंड कर देने पर यह वर्णों में टूट जाते हैं। किसमें टूट जाते हैं? वर्णों में टूट जाते हैं। और जब वर्णों में टूट जाते हैं तो वर्णों का कोई अपना अर्थ नहीं होता है। क्या होता है? अपना कोई अर्थ नहीं होता है। यानी कि आप इतनी बातों को समझ चुके होंगे, ठीक है ना। फिर से सुनिएगा, रूढ़ शब्द होते क्या हैं? यह वर्णों में टूट जाते हैं। किसमें टूटते हैं? वर्णों में टूट जाते हैं। वे शब्द जो वर्णों के सार्थक योग से बनते हैं, वे शब्द जो वर्णों के सार्थक योग से बनते हैं, वे शब्द जो वर्णों के, वर्णों के सार्थक योग से योग से बनते हैं बनते हैं, ठीक है ना? ध्यान सुनना, वे शब्द जो वर्णों के सार्थक योग से बनते हैं, खंड कर देने पर, खंड कर देने पर वर्णों में टूट जाते हैं, वर्णों में टूट जाते हैं, वर्णों में टूट जाते हैं और इनका और इनका, यानी इनका कित, किनका? वर्णों का, और इनका कोई अर्थ नहीं बचता, और इनका कोई अर्थ नहीं बचता है, और इनका कोई अर्थ नहीं बचता है। फिर से ध्यान से सुनिएगा मेरी बातों को, क्योंकि जो रूढ़ शब्द होते हैं वे क्या होते हैं? वे शब्द जो वर्णों के सार्थक योग से बनते हैं, किसके योग से बनते हैं? सार्थक योग से तो बनते ही हैं, लेकिन किसमें टूटते हैं खंड करने पर? किसमें टूटते हैं टूटते हैं? वर्णों में टूट जाते हैं। किसमें टूटते हैं? वर्णों में टूट जाते हैं, और इनका कोई अर्थ नहीं होता है, ठीक ना? और इनका क्या होता है? कोई अर्थ नहीं बचता है या इनका कोई अर्थ नहीं होता है, उसे हम क्या कहते हैं? रूढ़ शब्द कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? रूढ़ शब्द कहते हैं। उम्मीद है जैसे हमने कहा, जैसे हमने कह दिया शहद, जैसे हमने कह दिया पानी, जैसे हमने कह दिया नमक, ठीक है ना? बात को समझिएगा, जैसे हमने कह दिया शहद, पानी, नमक, ठीक है ना? अब यहाँ पे देखिएगा, शहद का तो जो वर्ण है, क्योंकि वे शब्द जो वर्णों के सार्थक योग से बने हैं और ये वर्णों के सार्थक योग से बने हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है, ठीक है ना? वर्णों के सार्थक योग से बने, इसमें कोई संदेह नहीं है, और योग से बनते हैं, खंड कर देने पर किसमें टूटेंगे? वर्णों में। अब इसे खंड कर दीजिएगा, क्या कर दीजिएगा? खंड कर दीजिएगा। अब यह किसमें टूट गया? वर्णों में टूट गया, और इनका कोई अर्थ नहीं होता। अब सा का कोई अर्थ है नहीं, हा का कोई अर्थ है नहीं, दा का कोई अर्थ है नहीं, ठीक है ना? उसे हम क्या कहते हैं? रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे आप पानी लीजिए, पानी को अगर आप तोड़ेंगे, पा प्लस नी में टूट जाएगा, और तोड़ना चाहेंगे तो और भी टूट जाएगा। अब यहाँ खंड कर देने पर इनका कोई अपना अर्थ है? पा का कोई अपना अर्थ है? पा का कोई अपना अर्थ है? नी का कोई अपना अर्थ है? नहीं है। है नहीं, बिल्कुल नहीं है। इधर देखिएगा, जैसे हमने कहा नमक, ना प्लस मा प्लस का। अब यहाँ पे देखिएगा, अब ये वर्णों में टूट गए हैं। किसमें टूटे हैं? वर्णों में टूट गए हैं। अब इनका अपना अपना कोई अर्थ, ना का अपना कोई अर्थ है, माँ का कोई अपना अर्थ है, का का कोई अपना अर्थ है नहीं। यानी कि वे शब्द जो वर्णों के सार्थक योग से तो बनते हैं, खंड कर देने पर या खंड या खंड कर देने पर किसमें टूटते हैं? वर्णों में टूट जाते हैं और इनका कोई अपना अर्थ नहीं होता, और इनका कोई अपना अर्थ नहीं होता। अनुमानतः इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ चुकी होंगी। ठीक है ना? शॉर्ट स्क्रीन बना लीजिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उम्मीद इतनी बातें आप लोग को समझ में आ चुकी होंगी। ठीक है ना? चलिए आगे देखते हैं। अगला जो आपका बिंदु होगा वह क्या होगा? यौगिक होगा। क्या होगा? यौगिक होगा। ठीक है ना? यौगिक होगा। अब यहां पर समझिएगा यौगिक कहते किसे हैं। यौगिक कहते किसे हैं? सरल भाषा में समझिएगा। यौगिक वे शब्द कहलाते हैं जो दो शब्दों के मेल से बनते हैं और दोनों का अपना अपना अर्थ होता है। दोनों का अपना अपना अर्थ होता है। यानी कि मेरे कहने का तात्पर्य है मेरे प्यारे साथियों, दो शब्दों के योग से बनेंगे, दोनों शब्द क्या होंगे? सार्थक होंगे। दोनों शब्द क्या होंगे? सार्थक होंगे। और दो शब्दों के योग से बनेंगे और उनका खंड करने पर वो किसमें टूटेंगे? शब्दों में टूटेंगे। और जब वो शब्दों में टूटेंगे तो उनका अपना अपना अर्थ होगा। हर एक शब्द का क्या होगा? अपना अपना अर्थ होगा। जैसे हमने परिभाषा में कहा, ध्यान से सुनना मेरी बात को, जैसे हमने परिभाषा में कहा कि दो शब्दों के योग से बनेंगे, कितने शब्दों के योग से बनेंगे? दो शब्दों के योग से बनेंगे और अपना अपना उनका अर्थ होगा। देखिएगा, जो शब्द जो शब्द दो शब्दों के योग से बनते हैं, दो शब्दों के योग से योग से बनते हैं बनते हैं। ध्यान सुनना, जो शब्द दो शब्दों के योग से बनते हैं और दोनों शब्द, और दोनों शब्द, दोनों शब्द सार्थक होते हैं। दोनों शब्द क्या होते हैं? सार्थक होते हैं। दोनों शब्द सार्थक होते हैं। इनका खंड कर देने पर, इनका खंड कर देने पर इनका खंड, इनका खंड कर देने पर, कर देने पर, इनका खंड कर देने पर शब्दों में टूटते हैं, शब्दों में टूटते हैं, शब्दों में टूटते हैं और हर एक शब्द का अपना अपना अर्थ होता है, और हर एक शब्द का, हर एक शब्द का अपना अपना अर्थ होता है, अपना अपना अर्थ होता है, अपना अपना अर्थ होता है। ध्यान सुनना मेरी बातों को, फिर से सुनिएगा, ठीक है ना। जो शब्द दो शब्दों के योग से बनते हैं, कितने शब्दों के योग से बनते हैं? दो शब्दों के योग से बनते हैं और दोनों शब्द सार्थक होते हैं। कैसे होते हैं? सार्थक होते हैं, ठीक है ना। इनका खंड कर देने पर शब्दों में टूटते हैं और हर एक शब्द का, हर एक शब्द का अपना अपना क्या होता भैया? अर्थ होता है, अपना अर्थ होता है या अपना अपना अर्थ होता है, ठीक है ना। जैसे हमने कहा एक शब्द लिया आपके समक्ष, सब्जी मंडी। जैसे हमने कहा सब्जी, सब्जी मंडी, क्या कह दिया? सब्जी मंडी कह दिया। अब यहाँ पे देखिएगा हमने शब्द लिया है सब्जी मंडी। अब यहाँ पे देखिएगा शब्द क्या है आपका? सार्थक है और दो शब्दों के योग से बना हुआ, क्योंकि एक शब्द आपके सामने दिख रहा होगा सब्जी और एक शब्द दिख रहा होगा मंडी, ठीक है। इनका खंड कर देने पर शब्दों में टूटेंगे। अब इसका जब खंड कर देंगे तो सब्जी अलग हो जाएगा और मंडी अलग हो जाएगा, सब्जी अलग हो जाएगा, मंडी अलग हो जाएगा, और ये शब्दों में टूटते हैं और हर एक शब्द का अपना अपना अर्थ होता है, यानी कि अपना अर्थ होता है। अब सब्जी का अपना अर्थ है, मंडी का अपना अर्थ है, उसी को हम क्या कहते हैं? यौगिक शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? यौगिक शब्द कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? यौगिक शब्द कहते हैं। उम्मीद इतनी बात है। जैसे हमको और देखना है, जैसे हमने एक शब्द लिया सामाजिक, क्या लिया? सामाजिक। बात को समझना ध्यान से, सामाजिक। हमने एक शब्द ले, ले लिया परोपकार, परोपकार, ठीक है ना। अब यहाँ पे समझना बात को अच्छे से, क्योंकि यहाँ पॉइंट जो है, यह पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ पे देखिएगा जो यौगिक शब्द होते हैं, कैसे शब्द होते हैं? यौगिक शब्द होते हैं, यह उपसर्गवाची भी होते हैं और प्रत्ययवाची भी होते हैं। उपसर्गवाची भी होते हैं और प्रत्ययवाची भी होते हैं। जो यौगिक शब्द होते हैं वे कैसे होते हैं? उपसर्गवाची भी होते हैं और प्रत्ययवाची भी होते हैं। कैसे होते हैं? उपसर्गवाची, प्रत्ययवाची। यानी कि यहाँ पे देखिएगा आपका, जैसे हमने कहा समाज प्लस इक, ये आपका क्या है? प्रत्ययवाची शब्द है। कैसा है? प्रत्ययवाची शब्द है। कैसा है? प्रत्ययवाची शब्द है और ये आपका यौगिक शब्द है, यौगिक शब्द है। कैसा है? यौगिक शब्द है, ठीक है ना। और इधर देखिएगा, इसे हमने कहा परोपकार, पर प्लस उपकार, पर प्लस उपकार। अब यहाँ पे बात को समझिएगा, पर प्लस उपकार, आपका पर जो है पूर्व का पद है, क्या है? पूर्व का पद है, और उपकार क्या है आपका? उत्तर का पद है। क्या है? उत्तर का पद है। यह संधिवाची शब्द है। कैसा है? संधिवाची शब्द है, संधिवाची शब्द है। और संधिवाची शब्द भी किसमें आते हैं? संधिवाची शब्द भी किसमें आते हैं? आपके यौगिक शब्द में आते हैं। किसमें आते हैं? यौगिक शब्द में आते हैं। किसमें आते हैं? यौगिक शब्द में आते हैं। उम्मीद इतनी बातें समझ में आ गई होंगी। बात को फिर से सुनिएगा। जो शब्द, जो शब्द दो शब्दों के योग से बने और खंड करने पर दो शब्दों में टूट जाए और उन दोनों पदों का अपना अपना अर्थ हो, क्या हो? अपना अपना अर्थ हो और दोनों पद क्या हो? सार्थक हो, उन्हें हम क्या कहते हैं? यौगिक कहते हैं। और यौगिक में कुछ शब्द ऐसे भी आते हैं जो उपसर्गवाची होते हैं या प्रत्ययवाची होते हैं या संधिवाची होते हैं। किसके होते हैं? संधिवाची होते हैं। वह भी शब्द किसमें आते हैं? वह शब्द किसमें आते हैं? यौगिक शब्द में आते हैं। किसमें आते हैं? यौगिक शब्द में आते हैं। उम्मीद इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी होंगी। इसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इधर देखिएगा, जैसे कुछ शब्द आते हैं, आग बबूला, दूध वाला, विज्ञान, आग बबूला, आग बबूला, दूध वाला, दूध वाला। अभी बात तो समझिएगा, अभी तीन लाइन दे दूंगा, कभी आपका शब्द गलत नहीं होगा, ठीक है ना। आग बबूला, दूध वाला, विज्ञान, विज्ञान। अब यहाँ पे बातों को समझते हैं, ठीक है ना। आग बबूला, दूध वाला, विज्ञान। अब यहाँ पे देखिएगा, आग बबूला दो शब्दों से मिलकर बना है, आग प्लस बबूला, आग प्लस बबूला से मिलकर बना है। आग का अपना अर्थ है, बबूला का अपना अर्थ है, है कि नहीं? तो यानी कि जब दो शब्दों के योग से बनते हैं, जो शब्द कितने, दो शब्दों के योग से जो जो शब्द बनते हैं उन्हें हम यौगिक कहते हैं। और उनका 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 अपना क्या क्या होता है? अर्थ होता है। उनका अपना क्या होता है? अर्थ होता है। हर एक पद का अपना क्या होता है? अर्थ होता है। इधर देखिएगा, दूध वाला, जैसे हमने यहाँ कह दिया दूध प्लस वाला, ठीक है ना, दूध प्लस वाला। अब यहाँ पे देखिएगा, दूध का भी अपना अर्थ है, वाला का भी अपना अर्थ है, इसे हम क्या कहेंगे? यौगिक शब्द कहेंगे। क्या कहेंगे? यौगिक शब्द कहेंगे। इधर देखिएगा आपका उपसर्गवाची आ गया। क्या आ गया है? उपसर्गवाची, बी प्लस ज्ञान, बी प्लस ज्ञान, ये आपका क्या है? उपसर्गवाची है, उपसर्गवाची है। और उपसर्गवाची जो शब्द होते हैं वह भी क्या कहलाते हैं? यौगिक शब्द कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? यौगिक शब्द कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? यौगिक शब्द कहलाते हैं। उम्मीद इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी होंगी। फिर से समझिएगा, जो शब्द दो या जो शब्द दो शब्दों के योग से बनते हैं और दोनों शब्द सार्थक होते हैं, इनका खंड कर देने पर शब्दों में टूटते हैं और हर एक शब्द का अपना अर्थ होता है, ठीक है ना। और कुछ उपसर्गवाची भी आते हैं, कुछ प्रत्ययवाची भी आते हैं, कुछ संधिवाची शब्द भी आते हैं, वो भी क्या कहलाते हैं भैया? यौगिक शब्द कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? यौगिक शब्द कहलाते हैं। जैसे आपका पुस्तकालय हो गया, विद्यालय हो गया, क्या हो गया? पुस्तकालय हो गया, विद्यालय हो गया, पुस्तकालय और आपका विद्यालय, पुस्तकालय और विद्यालय हो गया, ठीक है ना। रसोई घर हो गया, रसोई घर हो गया, रसोई के लिए घर, ठीक है ना, रसोई घर हो गया। अब यहाँ बात को समझिएगा, यहाँ देखिएगा रसोई प्लस घर दो शब्दों से मिलकर के बना है, रसोई प्लस घर से मिलकर बना, रसोई का अपना अर्थ है, घर का अपना अर्थ है, ठीक है ना। इधर देखिएगा, जैसे हमने कहा पुस्तकालय, पुस्तक प्लस आलय, यानी पुस्तक रखने का स्थान, पुस्तक प्लस आलय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पुस्तक प्लस आलय हो जाएगा, यानी पुस्तक रखने का स्थान। इसका अपना अर्थ है, इसका अपना अर्थ है, है कि नहीं है? आराम से, कोई दिक्कत। जैसे विद्यालय, विद्या प्लस आलय हो जाएगा, विद्या प्लस आलय हो जाएगा। यह संधिवाची शब्द है। कैसे हैं? संधिवाची शब्द है और इनका अपना अपना अर्थ भी है, ठीक ना। ये शब्द क्या कहलाएंगे आपके? यौगिक शब्द कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? यौगिक शब्द कहलाएंगे। उम्मीद इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ चुकी होगी, ठीक है ना। चलिए, जैसे हमने कहा घुड़सवार हो गया, घुड़सवार, घुड़सवार हो गया, घोड़ा प्लस घोड़ा की सवारी करने वाला, यानी घोड़ा प्लस सवार, घुड़सवार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? घुड़सवार। इसका अपना अर्थ है, इसका क्या है? अपना अर्थ है, ठीक है ना। इसे हम क्या कहते हैं? यौगिक शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? यौगिक शब्द कहते हैं। चलिए शॉर्ट स्क्रीन बना लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। अभी तीन लाइन दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए शॉर्ट स्क्रीन बना लीजिए, फिर आगे चलते हैं।
ठीक है, इधर देखिएगा। अब आपका अगला पॉइंट आता है योग रूढ़। क्या आता है? योग रूढ़ शब्द। योग रूढ़ शब्द। इसकी परिभाषा होगी ऐसा यौगिक शब्द, ऐसा यौगिक शब्द जो अपना जो अपना सामान्य अर्थ छोड़ करके, सामान्य अर्थ छोड़ करके, सामान्य अर्थ छोड़ करके, सामान्य अर्थ छोड़ करके विशेष अर्थ देने लगे, विशेष अर्थ देने लगे, विशेष अर्थ देने लगे या विशेष अर्थ का बोध कराने लगे, या विशेष अर्थ का, विशेष अर्थ का बोध कराने लगे, विशेष अर्थ का बोध कराने लगे, विशेष अर्थ का बोध कराने लगे, कराने लगे, उसे हम उसे हम क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। योग रूढ़ शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। और योग रूढ़ शब्द जो होते हैं अधिकतर जो होते हैं बहुव्रीहि समास के होते हैं। किसके होते हैं? बहुव्रीहि समास के होते हैं। ठीक है ना? इतनी बातें समझ में आ चुकी हैं। ऐसा यौगिक शब्द जो अपना समान अर्थ छोड़ करके विशेष अर्थ देने लगे या विशेष अर्थ का बोध कराने लगे, उसे हम योग रूढ़ शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। ठीक है ना? अब जैसे देखिएगा आप लोग, जैसे हमने कह दिया बीड़ा पाणी दसानन, बीड़ा पाणी दसानन, बीड़ा पाणी दसानन। अब यहाँ पे देखिएगा, बीड़ा पाणी कह देने से हमें विशेष अर्थ का बोध हो रहा है, अर्थात सरस्वती जी का बोध हो रहा है। किसका हो रहा? सरस्वती जी का बोध हो रहा है। और दशानन कह देने से हमें विशेष अर्थ का बोध हो रहा है, अर्थात किसका? रावण का बोध हो रहा है। किसका हो रहा है? रावण का बोध हो रहा है। जैसे हमने कहा पीताम्बर, क्या कह दिया? पीताम्बर।
पीताम्बर। अब हमें पीताम्बर कह देने से जो पीले वस्त्र धारण करते हैं उनका बोध हो रहा है। किनका बोध हो रहा है? उनका बोध हो रहा है। यानी कि यह समान अर्थ छोड़ करके किसका अर्थ देने लगते हैं, किसका बोध कराने लगते हैं? विशेष अर्थ का बोध कराने लगते हैं। और जब हमें विशेष अर्थ का बोध होने लगता है तो उसे हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। उम्मीद इतनी बातें आप लोग को समझ में आ चुकी होगी, ठीक है ना। और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, जैसे कि आपका आता है गिरधर आता है, गिरधर आता है, पंकज आता है, क्या आता है? पंकज आता है। जैसे जलद आता है, जलज आता है, जलज, जलद। अब यहाँ पे देखिएगा जलद या जलज, यहाँ पे देखिएगा जल प्लस जा, जा का अर्थ होता है जन्मा या जन्म लिया हुआ प्लस जल। किसमें जन्म लिया हुआ? जल में जन्म लिया हुआ, वही क्या कहलाता है? जलज कहलाता है। क्या कहलाता है? जलज कहलाता है। अब जलज विशेष अर्थ का बोध करा रहा है, किसका करा रहा है? विशेष अर्थ का बोध करा रहा है। यहाँ आप देखिएगा जल प्लस दा, ठीक है ना, जल का अर्थ होता है जल ही होता है, और दा का अर्थ होता है देने वाला। दा का अर्थ क्या होता है? देने वाला, यानी कि जो जल को देने वाला है वही क्या है? जलज कहलाता है। क्या कहलाता है? जलद कहलाता है। क्या कहलाता है? जलद कहलाता है। अब देखिएगा विशेष अर्थ दे रहा, यानी कि जब सामान्य अर्थ को छोड़ करके जो शब्द विशेष अर्थ देने लगे उसे हम क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं, ठीक ना। उम्मीद इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी होंगी, ठीक है। जैसे आपका लंबोदर आता है, गजानन आता है, क्या आता है? लंबोदर आता है। क्या आता है? लंबोदर आता है। लंबोदर अर्थात श्री कौन? लंबोदर का अर्थ क्या होता है? श्री गणेश भगवान। कौन होते हैं? गणेश भगवान आ जाते हैं, ठीक है ना। लंबोदर आ जाता है आपका, जैसे गिरधर आ गया, गोपाल आ गया, ठीक है ना, पंकज आ गया, जलज आ गया, जलद आ गया, बीड़ा पाणी आ गया, दशानन आ गया, पीताम्बर आ गया। यानी कि जो शब्द विशेष अर्थ देने लगते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? योग रूढ़ शब्द कहते हैं। फिर से सुनिएगा मेरी बातों को। रूढ़ शब्द वे शब्द होते हैं जो खंडों में टूट जाते हैं, यानी कि वर्णों में टूट जाते हैं, और वर्णों में टूटने के बाद उनका कोई अर्थ नहीं बचता, उसे हम कहते हैं रूढ़ शब्द। क्या कहते हैं? रूढ़ शब्द कहते हैं। और यौगिक शब्द किसे कहते हैं? यौगिक शब्द दो शब्दों के योग से मिलकर के बनते हैं, और दोनों जो दो शब्दों के योग से मिलकर के बनते हैं, दोनों पद का अपना अपना अर्थ होता है, और वह टूटने में किस पे टूटते हैं? शब्दों में टूटते हैं। वह टूटने पर किस पे टूटते हैं? शब्दों में टूटते हैं। और जब शब्दों में टूटते हैं तो उन शब्दों का अपना अपना क्या होता है? अर्थ होता है। एक शब्द का अपना अर्थ होगा, दूसरे शब्द का अपना अर्थ होगा, उसे हम क्या कहते हैं? यौगिक शब्द कहते हैं। और यौगिक शब्द में जैसे उपसर्गवाची भी आते हैं, उपसर्गवाची भी आते हैं, प्रत्ययवाची भी, जैसे विज्ञान आपका उपसर्गवाची है, सामाजिक आपका प्रत्ययवाची है, उपसर्ग और प्रत्ययवाची भी आते हैं और संधिवाची भी शब्द आते हैं। क्या आते हैं? संधिवाची भी शब्द आते हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं? यौगिक शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? यौगिक शब्द कहते हैं। और योग रूढ़ शब्द किसे कहते हैं? योग रूढ़ शब्द हम उन्हें कहते हैं जो विशेष अर्थ देता है या विशेष अर्थ का बोध कराता है। और अधिकतर इसमें आप देखेंगे या तो पर्यायवाची के शब्द आते हैं या तो आप यहाँ पे देखेंगे बहुव्रीहि समास के जो होते हैं वही एग्जाम्पल आते हैं। यानी बहुव्रीहि समास के जितने उदाहरण होंगे कहाँ पे आ जाते हैं? योग रूढ़ शब्द में आ जाते हैं। किसमें आ जाते हैं? योग रूढ़ शब्द में आ जाते हैं। उम्मीद इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ चुकी होगी। अभी तीन लाइनें दे दूंगा, कोई समस्या नहीं होगी, हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा, कभी आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ठीक है ना? चलिए एक पॉइंट और इसी में नोट कर लीजिएगा, इधर देखिएगा, जो उपाधियां और उपनाम होते हैं, नोट डाल के लिखिएगा, जो उपाधियां, जो उपाधियां या उपनाम होते हैं, या उपनाम होते हैं, जो उपाधियां या उपनाम होते हैं, होते हैं, होते हैं, वे सदैव, वे सदैव, वे सदैव योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। ठीक है ना? जैसे हमने कह दिया भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है ना? यहाँ पे बात को समझिएगा, जो भारतेंदु हरिश्चंद्र है तो यहाँ हरिश्चंद्र क्या है? उनका मूल नाम है। इनका क्या है? मूल नाम है। हरिश्चंद्र क्या है? इनका मूल नाम है। और जो भारतेंदु है, ये क्या दी गई भैया? उपाधि दी गई है। क्या दी गई है? उपाधि दी गई है। ठीक है ना? क्या दी गई है? उपाधि दी गई है। उपाधियां और मूल उपनाम क्या कहलाते हैं? योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। कौन शब्द कहलाते हैं? योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। ठीक है ना? यानी कि जो उपाधियां होती है या उपनाम होते हैं वे क्या कहलाते हैं? योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जैसे आपके समक्ष एक शब्द आता है चंद्रशेखर आजाद। क्या आता है? चंद्रशेखर आजाद। अब चंद्रशेखर आजाद में आप देखिएगा, चंद्रशेखर आजाद को क्या दी गई थी? उपाधि दी गई थी। क्या दी गई थी? उपाधि। से हमने कहा चंद्रशेखर आजाद, चंद्रशेखर आजाद। क्या है? चंद्रशेखर आजाद। अब इनका मूल नाम जो था वह क्या था? चंद्रशेखर था। क्या था? चंद्रशेखर था। और जो इनको उपाधि दी गई थी, क्या दी गई थी? उपाधि दी गई थी, किसकी दी गई थी? आजाद की दी गई थी। तो यानी कि जो उपाधियां होती हैं या उपनाम होते हैं, क्या होते हैं? उपनाम होते हैं। वे शब्द कैसे कहलाते हैं? वे शब्द कैसे कहलाते हैं? योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जैसे उपनाम में हमने कह दिया, जैसे हमने कह दिया भारत का तोता, भारत का तोता। अब भारत का तोता किसे कहा जाता है? अमीर खुसरो को। भारत का तोता किसे कहा जाता है? अमीर खुसरो को कहा जाता है। और जब भारत का तोता अमीर खुसरो को कहा जाता है, ये क्या है आपका उपनाम। और उपनाम किसमें आते हैं? योग रूढ़ शब्द में आते हैं। किसमें आते हैं? योग रूढ़ शब्द में आते हैं। ये आपका क्या है? उपनाम है। क्या है? उपनाम है। यानी कि उपनाम और उपाधियां किसमें आते हैं भैया? योग रूढ़ शब्द में आते हैं। किसमें आते हैं? योग रूढ़ शब्द में आते हैं। उम्मीद इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी होंगी। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए अब इधर देखते हैं तीन पॉइंट, वो कौन से तीन पॉइंट हैं जो मैं आपको बताना चाह रहा था। अब यहाँ पे देखिएगा, पहला आपका आएगा रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द। अब यहाँ रूढ़ शब्द में समझिएगा बात को अच्छे से समझना, ठीक है ना। अगर तीन पॉइंट ये अच्छे से समझ गए तो कभी गलतियां नहीं होगी। रूढ़ शब्द में ना तो संधि का शब्द होगा, ना तो संधि का शब्द होगा, ना तो समास का शब्द होगा, ना तो समास का शब्द होगा, ठीक है ना, ना तो उपसर्ग का शब्द होगा, ना तो उपसर्ग का शब्द होगा, ना प्रत्यय का शब्द होगा, ना तो प्रत्यय का शब्द होगा। ध्यान से सुनना मेरी बातों को, ठीक है ना। यानी कि जो रूढ़ शब्द होंगे ना तो उसमें संधि के शब्द होंगे, ना तो समास के शब्द हो सकते हैं, ना तो उपसर्ग के शब्द हो सकते हैं, ना प्रत्यय के शब्द हो सकते हैं। यानी कि यानी कि ना तो उपसर्ग के शब्द होंगे, ना तो प्रत्यय के होंगे, ना तो समास के होंगे, ना तो संधि के शब्द होंगे। यानी ये शब्द नहीं होंगे, ये शब्द नहीं होंगे, ठीक ना। ये शब्द क्या होंगे? नहीं होंगे। तब ये शब्द नहीं होंगे तो यानी कौन से शब्द होंगे? ऐसे शब्द होंगे जो ना तो उपसर्ग होगा उसमें, ना उपसर्ग होगा, ना प्रत्यय होगा, ना संधि होगा, ना समास होगा। जैसे हमने आपके सामने रखा था शहद, क्या रखा था? शहद। अब यहाँ पे बताइएगा, जब शहद हमने शब्द लिया था, इस शहद में ना तो संधि है, नहीं संधि नहीं शहद में, शहद में समास है, नहीं समास भी नहीं है, शहद में कोई उपसर्ग छुपा हुआ नहीं, उपसर्ग भी नहीं, शहद में कोई प्रत्यय है, प्रत्यय भी नहीं है। यानी कि जो रूढ़ शब्द होंगे, ना तो संधि के पद उसमें आएंगे, ना तो समास के पद उसमें आएंगे, ना तो उपसर्ग के पद आएंगे, ना तो प्रत्यय के पद आएंगे। वही शब्द क्या कहलाएंगे? रूढ़ शब्द कहलाएंगे। वही शब्द क्या कहलाएंगे आपके? रूढ़ शब्द कहलाएंगे। उम्मीद है पहला पॉइंट आपको समझ में आ चुका होगा, ठीक है ना? ठीक है, उम्मीद है पहला पॉइंट आपको समझ में आ चुका होगा। दूसरा पॉइंट आप देखिएगा, दूसरा पॉइंट है क्या है? यौगिक शब्द। क्या है? यौगिक शब्द। दूसरा पॉइंट है क्या? यौगिक शब्द है। और यौगिक शब्द को समझने का प्रयास करिएगा, इसमें कौन कौन से आएंगे? इसमें संधि के भी शब्द आएंगे। किसके शब्द आएंगे? संधि के भी शब्द आएंगे, समास के भी शब्द आएंगे। किसके आएंगे? समास के भी शब्द आएंगे, उपसर्ग के भी शब्द आएंगे, उपसर्ग के भी शब्द आएंगे और प्रत्यय के भी शब्द आएंगे। किसके आएंगे? प्रत्यय के भी शब्द आएंगे। यानी कि यौगिक शब्द में आपके संधि के पद भी आ सकते हैं, ठीक है ना, संधि के भी पद आ सकते हैं, समास के भी पद आ सकते हैं, उपसर्ग के भी पद आ सकते हैं और प्रत्यय के पद आ सकते हैं। लेकिन समास के जो पद आएंगे एक समास को छोड़ करके, यानी कि बहुव्रीहि, बहुव्रीहि समास को छोड़ करके, समास को छोड़ करके, छोड़ करके, बहुव्रीहि समास को छोड़ करके, यानी कि बहुव्रीहि समास का पद किसमें नहीं आएगा? बहुव्रीहि समास का पद किसमें नहीं आएगा? आपके यौगिक शब्द में बहुव्रीहि समास का पद नहीं आएगा। बाकी किसी भी समास के पद आप यौगिक शब्द में आ सकते हैं, ठीक है ना। और अधिकतर जो आते हैं, अधिकतर, अधिकतर किस समास के पद आते हैं? तत्पुरुष समास के पद आते हैं। तत्पुरुष समास के पद किस समास के पद आते हैं? तत्पुरुष समास के पद आपके आते हैं। तत्पुरुष समास के पद आते हैं। किसके आते हैं? तत्पुरुष समास के पद आते हैं। यानी कि बात को समझिएगा, जो यौगिक शब्द होगा, क्या होगा? यौगिक शब्द होगा, उसमें संधि के भी पद आएंगे, समास के भी पद आएंगे, उपसर्ग के भी पद आएंगे और प्रत्यय के भी पद आएंगे। लेकिन इसके साथ होता क्या है कि बहुव्रीहि समास को छोड़ करके, यानी कि जो समास के पद आएंगे उसमें बहुव्रीहि समास के पद नहीं आने चाहिए। किसमें नहीं आने चाहिए? यौगिक शब्द में नहीं आने चाहिए। किसमें नहीं आने चाहिए? यौगिक शब्द में नहीं आने चाहिए। जबकि अधिकतर जो समास के पद आते हैं किसमें? यौगिक शब्द में, वह कौन से समास के पद होते हैं? वह तत्पुरुष समास के पद होते हैं। किसके होते हैं? तत्पुरुष समास के पद होते हैं, ठीक है ना। जैसे हमने कहा संधि का एक शब्द ले लिया, जैसे हमने कहा परोपकार, परोपकार, ये आपका संधि का शब्द हो गया, पर प्लस उपकार, क्या हो गया? पर प्लस उपकार हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? ठीक है, हो गया। जैसे हमने कहा समास के पद में, जैसे हमने कहा रसोई घर, रसोई घर, ये आपके समास का पद हो गया। और रसोई घर में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है। कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है, यानी कि रसोई का घर, रसोई का घर, क्या हो गया? रसोई का घर हो गया। अब यहाँ पे देखिएगा, रसोई एक पद है, घर आपका दूसरा पद है, है कि नहीं? आराम से है। अब यहाँ पे देखिएगा, हमने कहा उपसर्गवाची भी शब्द आएँगे। क्या आएँगे? उपसर्गवाची। जैसे हमने कह दिया विज्ञान, क्या कह दिया? विज्ञान। अब यहाँ पे देखिएगा, बी उपसर्ग है और ज्ञान आपका मूल शब्द है। ज्ञान क्या है आपका? मूल शब्द है। ये शब्द क्या कहलाएँगे? यौगिक शब्द कहलाएँगे। और हमने कहा आपके प्रत्यय के पद भी आएँगे, यानी प्रत्यय के भी शब्द आएँगे। जैसे कि हमने कह दिया सामाजिक, क्या कह दिया? सामाजिक। अब यहाँ सामाजिक में देखिएगा, समाज आपका मूल शब्द है। समाज क्या है? मूल शब्द है। इक आपका क्या लगा हुआ? प्रत्यय लगा हुआ। इक क्या लगा हुआ आपका? प्रत्यय लगा हुआ है। तो यानी समाज आपका मूल शब्द है, इक क्या लगा हुआ? प्रत्यय लगा हुआ है। यानी कि जो यौगिक शब्द होंगे वह क्या किस किस पद के होंगे? संधि के पद के होंगे, समास के पद के होंगे, उपसर्ग के पद के होंगे और प्रत्यय के पद के होंगे। लेकिन जो संधि के पद होंगे वो अपना संधि के नियम पे चलेंगे। जो समास के पद होंगे उसमें बहुव्रीहि समास को छोड़कर, किसे छोड़ करके? बहुव्रीहि समास को छोड़ करके और किसी भी समास के पद आ सकते हैं। लेकिन जो आपके 90% यानी 99% होते हैं, अधिकतर किस समास के पद आते हैं? तत्पुरुष समास के पद आते हैं। किस समास के पद आते हैं? तत्पुरुष समास के पद आते हैं। और उसके बाद आपके उपसर्ग के भी पद आ, सक, आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आ भी रहे हैं। जैसे हमने कहा आपके सामने विज्ञान रख दिया और उसके बाद प्रत्यय के भी पद आते हैं, जैसे हमने लिख दिया आपके सामने सामाजिक शब्द रख दिया, ठीक है ना। उम्मीद है इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी होंगे, ठीक है। अगला देखिएगा, अगला आपका होता है योग रूढ़ शब्द। कौन सा होता है? योग रूढ़ शब्द। क्या होता है? योग रूढ़ शब्द। अब यहाँ पे योग रूढ़ शब्द में समझिएगा, योग रूढ़ शब्द में आपके कौन कौन से पद आते हैं। यहाँ पे बहुव्रीहि समास का पद आएगा। किसका आएगा? बहुव्रीहि समास का पद आएगा। बहुव्रीहि समास का पद का पद आएगा। किसका आएगा? बहुव्रीहि समास का पद आएगा। प्लस उपाधियां क्या आएंगी? उपाधियां आएंगी। क्या आएंगी? उपाधियां आएंगी, या फिर आप कह सकते हैं उपनाम। और क्या आएंगे? उपाधियां आएंगी, और उपनाम, उपाधियां और उपनाम। क्या आएंगे? उपनाम आएंगे, उपाधियां और उपनाम आएंगे, ठीक है ना। क्या आएंगे? उपाधियां और उपनाम आएंगे। अब यहाँ पे समझिएगा, जैसे हमने कहा बहुव्रीहि समास के पद आएंगे, जैसे हमने कहा पीताम्बर, गिरधर, जलज, जलद, पंकज, दशानन, लंबोदर, ठीक है ना, ये सब किसके हैं? बहुव्रीहि समास के पद हैं। और योग रूढ़ शब्द में किसके पद आते हैं? बहुव्रीहि समास के पद आते हैं। और उपाधियां आती है जैसे भारतेंदु हरिश्चंद्र, चंद्रशेखर आजाद, ठीक है, ये सब क्या है? उपाधियां हैं। और उपनाम जैसे भारत का तोता, तूतीय हिंद, ठीक है ना, ये सब क्या है? उपनाम है। यानी कि जो उपनाम, उपाधियां और बहुव्रीहि समास के पद होंगे वह किसमें आएंगे? योग रूढ़ शब्द में आएंगे। किसमें आएंगे? योग रूढ़ शब्द में आएंगे। यानी कि यौगिक शब्द में हम समझ चुके हैं कौन कौन से पद आएंगे, ठीक है, और रूढ़ शब्द में हम समझ चुके हैं कौन कौन से पद आएंगे, और योग रूढ़ में हम समझ चुके हैं कौन कौन से पद आएंगे। उम्मीद इतनी बातें आप लोग को समझ में आ चुकी होंगी और यही आपका मूल तथ्य था। अगर यही तीन लाइनें आप याद रखते हैं तो आपका रूढ़, यौगिक और योग रूढ़ कभी भी शब्द गलत नहीं होने वाला है। समझ पा रहे हैं ना मेरी बात को? ठीक है, अब आप लोग यहाँ तक शॉर्ट स्क्रीन बना लीजिए। आज की क्लास यहीं तक रखते हैं मेरे प्यारे साथियों। जहां भी रहिएगा हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। जय हिंद, धन्यवाद क्लास।